दोस्तों ये वीडियो वही लोग देख पाएंगे जो लोग हमारे चैनल का सब्सक्रिप्शन लेके रखा है, यानी कि जो ज्वाइन बटन है उस ज्वाइन बटन को जिन लोगों ने हमारे साथ जुड़े हुए हैं सिर्फ वही लोग देख पाएंगे इस वीडियो को। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा क्या। देखिए, हमने कुछ दिन पहले मैंने इस टीवी को repair करा था। जब मेरे पास ये टीवी आया था तो इसके अंदर display नहीं था। ये एक टीसीएल का सब ब्रांड इफन का 4K एक टीवी है जो कि 55 इंच का टीवी है। तो उस वीडियो के ज़रिए मैंने आप लोगों को डायरेक्टली दिखाया था कि अगर इस टाइप का या इस नंबर का पैनल के अंदर अगर पिक्चर ना आए तो उसको कैसे repair करोगे। तो मैंने पहले क्या बताया था कि हमें सबसे पहले ये जो दो एफएफसी केबल लगा हुआ है, हमारा पैनल दो डिवाइड में भाग करा हुआ है। सबसे पहले आपको एक एक करके देखना होगा कि कौन सा साइड में हमारा शॉर्टिंग है जिसके वजह से पूरा पैनल के अंदर पिक्चर नहीं बन रही है। तो हमने देखा था कि इस साइड का जो एफएफसी केबल है इसके अंदर हमें प्रॉब्लम था, एफएफसी केबल नहीं है कि इस साइड का जो पैनल है उसके अंदर शॉर्टिंग था जिसके वजह से पूरा पैनल के ऊपर पिक्चर नहीं बन रहा था। और इसको निकालते ही हमारा जो है एक साइड में पिक्चर आ गया था तो दूसरे साइड में नहीं आ रहा था। और जब मैंने इसको निकाला था तो हमें किसी भी साइड में हमारा पिक्चर नहीं आ रहा था। तो मुझे समझ में आ गया था कि हमारा जो प्रॉब्लम है इस साइड में है। तो मैंने उसको ठीक करने के लिए इस एफएफसी केबल के अंदर कुछ लाइंस को मैंने ब्लॉक कर दिया था, टेप के मदद से मैंने ब्लॉक कर दिया था इन सारे लाइंस को। तो ये जो सारे लाइंस हमने या मैंने इसको ब्लॉक करा हूँ, तो इसी लाइन को मैंने क्यों ब्लॉक करा हूँ और एक कौन सा लाइन है आज के इस वीडियो के अंदर आपको दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा, सारे थ्योरेटिकली बताऊंगा और, और प्रैक्टिकल तो आपने देखे ही होंगे पिछले वीडियो के अंदर।
तो हमने कौन सा ट्रैक को ब्लॉक करा हूँ इसको जानने से पहले आपको दो काम करना पड़ेगा। पहला काम कि इस वीडियो के नीचे जो आपको इस टाइप का एक रेड बटन दिखेगा उसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में ये जो बेल आइकॉन दिख रहा है इसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा और ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। ये आपका पहले स्टेप हुआ। इसके बाद दूसरा स्टेप जो आपको करना है, LCD LED TV की रिलेटेड या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड कुछ भी प्रो करके आपको सामान चाहिए, पार्ट्स चाहिए, एसएमडी आईसी चाहिए जो आपको लोकल मार्केट या ऑनलाइन पे नहीं मिल रहा है, तो वो सारी चीज़ आप हमारे ऑनलाइन स्टोर के जरिए परचेस कर सकते हो। वो ऑनलाइन स्टोर का जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और जिस भी वीडियो के अंदर जो भी चीज़ के बारे में बात करता हूँ उस वीडियो के नीचे आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में सारे जो चीज़ का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। उसके साथ ही साथ कोई अगर कंपोनेंट्स के बारे में अगर बात करें तो आपको क्या करना होगा, सिंपली आपको display के ऊपर टैप करना पड़ेगा और display पर टैप करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा व्यू प्रोडक्ट, उसके ऊपर क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको उस वीडियो के रिलेटेड सारे सामान देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि मैंने इस वीडियो के अंदर एक होम थिएटर किट के बारे में बात किया हूं और अगर आपको इस होम थिएटर किट को परचेस करना है तो सिंपली आप इसके ऊपर क्लिक कीजिए। उसके बाद आप यहाँ पे इसके बारे में सारे जानकारी आप देख सकते हो। अगर आपको ख़रीदना भी नहीं है तो आप इसके बारे में जानकारी के लिए सिंपली इसके ऊपर क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद इसके बारे में सारे जानकारी आप यहाँ पे लिख सकते हो कि कितने रुपये का है और कहाँ पे कितने रुपये से मिलती है, ये कितने वाट तक स्पीकर्स को सपोर्ट करेगा, सारे जानकारी आपको मिल जाएंगे। और बाद में अगर आपको इसको ख़रीदना है तो आपको ख़रीदने के लिए क्या करना पड़ेगा, नीचे इसके डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाती है, यहाँ पे देखिए बाय होम थिएटर किट, इस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप इस चीज़ को परचेस कर सकते हो। और अगर आपको परचेस नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ देखना है, तो आपको सिंपली इस display के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है, उसके बाद इसके ऊपर क्लिक करके सारे चीज़ के बारे में जानकारी ले सकते हो। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि कौन सा ट्रैक को हमने ब्लॉक करा हूँ आधा display को ठीक करने के लिए।
तो आपको पैनल टिकॉन के अंदर कुछ सिग्नल्स आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे कुछ सिग्नल्स आप यहाँ पे देखिए जो कि लिखा हुआ है C K eight, C K seven, C K six, C K five, C K four करके टोटल आठ से दस यहाँ पे सिग्नल्स है। और ये सारे सिग्नल्स कहाँ पे है, ये जो सारे आप देख रहे होंगे टेस्ट पॉइंट दिया हुआ है, तो ये सारे टेस्ट पॉइंट का नाम इस जगह पर लिखा हुआ है। तो ये सी के एट सबसे ऊपर लिखा हुआ है, इसका मतलब हमारा ये रहा सी के एट। तो हमको इसी सिग्नल को ब्लॉक करने होंगे। अगर हमारा इस साइड में प्रॉब्लम होता तो इसके अंदर हमें देखना पड़ता कि ये जो सारे सिग्नल्स है वो किस लाइन पे है, तो उसके हिसाब से आपको ये ब्लॉक करना पड़ता। लेकिन हमारा इस साइड में प्रॉब्लम था, इसलिए मैंने सबसे पहले देखा कि इस लाइन के अंदर कौन सा जो है सी के लाइन है। तो सबसे पहले मैं आपको सी के लाइन और लाइन ट्रैक के बारे में कुछ जानकारी दे देता हूँ। ये दोस्तों सी के भी जो लाइन बोलते हैं, जो कि एक प्रकार का क्लॉक सिग्नल होते हैं। तो हमने क्या करा, सिंपली क्लॉक सिग्नल को डिसेबल कर दिया हूँ और डिस्कनेक्ट कर दिया हूँ, ओपन कर दिया हूँ, जिसके बाद हमारा पूरा पैनल पे पिक्चर बनने लग गया है। तो हमने इसको ढूंढा कैसे और ये जानकारी मुझे कहाँ से मिला है, ये जानकारी दोस्तों मुझे मिला है एक, जब मैं repair कर रहा था उस टाइम मैंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करते रहता हूँ और एक्सपेरिमेंट करने के दौरान ये जो टेक्नोलॉजी मुझे पता चला था, मैं कहीं पे कोई भी नहीं मेरे को बताया था, लेकिन मैं आप लोगों को बता रहा हूँ क्योंकि हमारे फॉलोअर्स है इसलिए। तो हमने क्या करा कि ये जो हमारा क्लॉक सिग्नल का ये जो ट्रैक है, तो एक एक करके मैंने ढूंढा। सबसे पहले मैंने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज पे सेट करा, जहाँ पे दोनों प्रोब को टच करने के बाद बीप साउंड आती है। तो कंटिन्यूटी रेंज पे मल्टीमीटर को सेट करने के बाद एक प्रोब को मैंने टच करा, यहाँ पे जो सी के बी लाइन और जो क्लॉक सिग्नल का लाइन है वहाँ पे मैंने टच करा। उसके बाद मैंने यहाँ पे एल बी डी एस का जो कनेक्टर है जो कि पैनल के साइड जा रहा है, तो मैंने इस तरीके से टच करना शुरू करा। इस साइड में देखिए, इस साइड में कनेक्टर का सारे कुछ दिया हुआ है। तो मैंने क्या करा, इस, इस टाइप से मैंने टच करने गया और मैंने देखा कि कहाँ पे टच करने के बाद हमारा ये बीप साउंड और मल्टीमीटर से आवाज़ आ रही है। तो जैसे ही मैंने लास्ट तक आया तो लास्ट में से जो एक से बाद दो नंबर जो पिन है यहाँ पे देखिए लास्ट, यानी कि इस साइड से मतलब राइट साइड से दो नंबर जो पिन है हमारा, उसको टच करने के बाद हमारा मल्टीमीटर से बीप साउंड आने लग गया है। देखिए तो इसमें से मुझे कंफर्म हो गया कि सी के एट जो ट्रैक है हमारा यही वाला ट्रैक है। उसके बाद मैंने ढूंढने लग गया दूसरा सिग्नल। यहाँ पे देखिए हमने जो दूसरा जो टेस्ट पॉइंट है जो कि सी के सेवन लिखा हुआ है, तो उसको भी मैंने टेस्ट टच करा तो मैंने देखा कि इसके अंदर जो कॉन्टिन्यूसली मतलब एक नंबर पिन को छोड़ के उसके बाद जितने भी सात से आठ लाइनिंग है वो सारे के सारे मैंने सारे मैंने ट्रैक करा तो मुझे यहाँ पे मिल गया। इसका लास्ट का देखिए, लास्ट में जो आप यहाँ पे टेस्ट पॉइंट दिख रहे हो तो इसको भी मैंने टच करा और उसके बाद मैंने देखा तो मैंने क्या करा कि सारे ट्रैक को मैंने ब्लॉक कर दिया हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने एक छोटा सा टेप लिया हूँ और टेप यहाँ पे मैंने सारे जो लाइनिंग था हमने यहाँ पे ब्लॉक करा हूँ और ब्लॉक करने के बाद हमारा पिक्चर सही हो चुका है, पूरे display पर पिक्चर आ चुका है। तो आप बात कर लेते हैं कि हमें तो पता चल गया कि राइट साइड में हमें इस तरीके से ढूंढना है और यहाँ पे ब्लॉक करा हूँ और ब्लॉक करने के बाद हमारा ये ठीक हो चुका है। तो अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर लेफ्ट साइड में हमारा कोई भी प्रॉब्लम आए तो उस समय आपको कैसे पता करेंगे कि हमें कौन सा लाइन को ब्लॉक करना है। तो इसके लिए सिंपल सा फंडा, आपको एक मल्टीमीटर का प्रॉब को यहाँ पे टच करना है और टच करने के बाद सारे जगह पे आपको ढूंढना है कि कहाँ पे ये बीप साउंड मिल रहा है। तो यहाँ पे देखिए ये जो कनेक्टर था, इस कनेक्टर का इस साइड में हमारा ये सी के लाइन और क्लॉक सिग्नल का जो और सी के बी लाइन जो भी है इस साइड में है, लेकिन इस पत्ते का इस साइड में है। देखिए यानी कि लेफ्ट वाला में लेफ्ट में है और राइट वाला में राइट में है। तो आपको क्या करना होगा कि इस पत्ते का जो इस साइड का ट्रैक है, इस साइड का ट्रैक को आपको ब्लॉक करने से आपका पिक्चर सही हो जाएंगे। और अब बात कर लेते हैं कि हमें अगर कोई दूसरा टाइप का ये टिकॉन बोर्ड देखने को मिले तो उस समय हमें क्या करेंगे। तो उस समय दोस्तों आपको इस जो सिग्नल मैंने आप लोगों को बताया सी के एट लिखा हुआ है इस पैनल के और इस टिकॉन के अंदर, लेकिन जो दूसरे अलग टाइप का टिकॉन होते हैं या दूसरे कंपनी का टिकॉन होते हैं उसके अंदर आपको सी के जी भी लिखा सकता है, सी एल के भी लिखा हो सकता है। तो ये आपको ढूंढना है कि आपको जो है कौन सा आपके टिकॉन के ऊपर सिग्नल का नाम जो है लिखा हुआ है। उसके बाद आप उसको ब्लॉक करिए और ब्लॉक करने के बाद जो है आपका पिक्चर जो है, और कई बार दोस्तों पैनल के अंदर आपको अगर लाइनिंग दिख रहा है, लाइनिंग के बाद अगर आपका पिक्चर जंपिंग कर रहा है, उस सिचुएशन में भी हम लोग क्या करता हूँ कि ये जो सारे ब्लॉक्स पॉइंट है और यहाँ पे क्लॉक सिग्नल का जो पिन है उसको ब्लॉक करता हूँ। तो कई बार हम लोग एक एक करके देखता हूँ कि एक दो तीन चार करके ब्लॉक करता हूँ। और कई बार ऐसा भी होते हैं कि ये जो हमारा रजिस्टर यहाँ पे लगे होते हैं ये सिंगल कॉप में होते हैं। अगर आपका सिंगल ये L B D S cable लगा हुआ है पैनल और टिकॉन के साथ में, तो हम लोग क्या करता हूँ यहाँ पे जो रजिस्टर लगे हुए हैं इस रजिस्टर को हम लोग एक एक करके निकाल देता हूँ, जिसके बाद हमारा पिक्चर सही हो जाता है। लेकिन अगर हम इस टिकॉन के अंदर से इस सारे रजिस्टर्स को ओपन करेंगे तो क्या होगा कि हमारा इस साइड इस साइड में भी जो क्लॉक सिग्नल जाना बंद हो जाएगा, इस साइड में भी क्लॉक सिग्नल जाना बंद हो जाएगा, तो हमारा पिक्चर का जो कॉम्बिनेशन है या पिक्चर जो है सही से देखने को नहीं मिलेंगे। इसीलिए हमने यहाँ से ब्लॉक करा हूँ ताकि हमारा इस साइड जो है क्लॉक सिग्नल जाते रहे जो पहले जा रहा था, लेकिन इस साइड का जो क्लॉक सिग्नल है उसको हमने बंद कर दिया हूँ। तो जैसे आप लोग बोलते हैं ना जब किडनी होते हैं लोगों का दो, तो एक किडनी अगर निकल देंगे तो भी हमारा चल सकते हैं। ठीक उसी तरीके से हमने एक साइड का जो क्लॉक सिग्नल था, किडनी था, वो हमने निकाल दिया हूँ और एक साइड में चलेगा। ये पूरा पिक्चर अभी बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से हमें देखने को मिलेंगे। चलिए एक बार आपको मैं दिखा देता हूँ इसके अंदर पिक्चर, और उसके बाद जो है आप भी अपना काम जो है बहुत ही आसानी से कर सकते हो। और ये जो जानकारी है दोस्तों, ये जानकारी सिर्फ वही लोग देख पाएंगे जो हमारे चैनल का सब्सक्रिप्शन लेके रखा है, सिर्फ वही लोग देख पाएंगे। और मैं सोच रहा हूँ कि आगे आने वालों दिनों में कुछ ऐसा जानकारी सब्सक्रिप्शन जिन लोगों को लेके रखा है उन लोगों के लिए बनाऊँ, ताकि उसको दूसरे जगह पे ये जो सारे इन्फॉर्मेशन है वो नहीं मिलता है, वो सारे इन्फॉर्मेशन आगे आपको देखने को मिलेंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, और इसी प्रकार के वीडियोस को अगर आप देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को तो साथ जुड़े रहिएगा ही। और अगर आपके मन में कुछ भी सवाल या सुझाव है तो इसी वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा, क्योंकि इसी वीडियो के नीचे आप कमेंट करोगे तो आपका कमेंट जरूर रिप्लाई आएंगे। तो हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए ऑल the best. यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमारा जो मॉडिफिकेशन का प्रोसेस है वो सक्सेसफुली हो चुका है। आप देखिए पूरा display पर अभी जो हमारा पिक्चर बन बन रहा है, देखिए पूरा display पर पिक्चर बन रहा है। तो हमने एक छोटा सा काम करा हूँ, एक रुपीज़ का भी हमें एक रुपीज़ का भी हमें जो है खर्च नहीं हुआ है, लेकिन हमारा टीवी जो है रेडी हो चुका है, वो भी 55 inch TV. तो एक रुपीज़ जो खर्च नहीं हुआ है दोस्तों, उसके ऊपर डिपेंड नहीं करता है कि आप कस्टमर के पास कितने रुपीज़ चार्ज करोगे, ये डिपेंड करता है कि आपका जो नॉलेज है वो कितना पुराना है और कितना सटीक है। इसके ऊपर आप कस्टमर से पैसा ले सकते हो, क्योंकि ये अगर टीवी हम हमने repair करके या मॉडिफाई करके ठीक नहीं कर पाता तो ये टीवी बेकार हो जाता, घर पे मतलब इसको घर पे रख देता, वो खेलना टाइप का हो जाता है, खिलौना टाइप का हो जाता है। तो क्योंकि हमारे 55 इंच या 43 इंच का जो पैनल होता है वो मार्केट से अलग से नहीं मिलता है, इसलिए मैं इस चीज़ को मैं कह रहा हूँ। चलिए थोड़ा सा ये एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम पे चलती है तो इसलिए बूटिंग का जो प्रोसेस है थोड़ा सा टाइम लगता है। बूटिंग कंप्लीट होने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर पिक्चर चला के। और दोस्तों ये जो हमने मॉडिफाई करा हूँ और सिग्नल को ब्लॉक करा हूँ, उसी सिग्नल को मैंने क्यों ब्लॉक करा हूँ, दूसरे सिग्नल को मैंने क्यों नहीं ब्लॉक करा। अगर हमारे पास सेम नंबर का पैनल नहीं है, अगर दूसरा कोई नंबर का पैनल है तो वहाँ पे हमारा कौन सा साइड को ब्लॉक करना पड़ेगा, सारे जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में देने वाला हूँ। और नेक्स्ट वीडियो वही लोग देख पाएंगे जो लोग हमारे चैनल को जुड़े रहेंगे ज्वाइन बटन को क्लिक करके, यानी कि जो लोग हमारे चैनल का मेंबरशिप लेके रखेंगे उन्हीं लोगों को मैं बताऊंगा इस प्रोसेस के बारे में। क्योंकि दोस्तों ये जो टेक्निक होता है बहुत ही महंगा होता है, आपको ख़रीदने के बाद भी नहीं मिलेगा, इसीलिए मैंने इसको सोचा कि क्यों ना जो लोग बहुत दिन से रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं उनको पता चले कि ये जो टेक्निक है, इस टेक्निक के ज़रिए आप बड़े-बड़े टीवी का जो display है उसको ठीक कर सकते हो मॉडिफाई करके। यहाँ पे देखिए ये भी का सिग्नल भी आ चुका है। हम अब इसके अंदर पिक्चर चलाता हूँ और पिक्चर चला के आपको दिखाता हूँ कि हमारा इस टीवी के अंदर सही से पिक्चर देखने को मिल रहा है या नहीं।
बंद करो।